नमस्कार दोस्तों, सेवेंथ क्लास एनसीईआरटी geography के ये लास्ट चैप्टर है, जो दसवां चैप्टर है, ये लास्ट है, life in the desert. बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इस चैप्टर को आप देखिए, ये इसमें क्या आपको पढ़ना है। सबसे पहले हमको जानना क्या है कि कैसे डेजर्ट में लाइफ एग्जिस्ट करता है, कैसे हम लोग लाइफ जो है डेजर्ट में कैसे जीते हैं, इसके बारे में इस चैप्टर में आप जानिएगा। सबसे पहले आप ये देखिए कि डेजर्ट यानी कि रेगिस्तान हम कहते किसको हैं। तो जैसे रेगिस्तान का नाम आता है, डेजर्ट का नाम आता है, तो हमारे दिमाग में क्या आता है, एक ही बात आता है, वैसा जगह जो सिर्फ बालू से ढका हुआ है। क्या है? सिर्फ बालू है, देख रहे हैं ना, ये सिर्फ बालू से ढका हुआ है। तो हम लोग ये जानते हैं कि ये डेजर्ट है, लेकिन सिर्फ डेजर्ट इसी को नहीं कहते हैं। खैर इसको तो डेजर्ट हम कहते ही हैं, लेकिन इसके अलावा भी डेजर्ट में और बहुत सारे चीज़ होते हैं। क्या क्या होते हैं डेजर्ट में, तो एक तो आप देखिएगा क्या, डेजर्ट जो है, जैसे Sahara desert के बारे में पढ़ना है। जैसे डेजर्ट आपका दो टाइप का होता है, एक होता है आपका हॉट डेजर्ट, हॉट, और आपको दूसरा डेजर्ट क्या होता है, आपको कोल्ड डेजर्ट होता है, यानी कि ठंडा रेगिस्तान और गर्म रेगिस्तान होता है। तो कहने का क्या अर्थ है कि जैसे आप हॉट डेजर्ट के बारे में पढ़िएगा तो उसके बारे में क्या हमको सहारा के बारे में पढ़ना है, सहारा, sahara desert के बारे में पढ़ना है जो आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट के ग्यारह कंट्री को जो है वो टच करता है, ठीक है, ग्यारह कंट्री में जो है स्प्रेड है, फैला हुआ है। तो इसके बारे में तो हम जानेंगे ही। तो हम क्या देखते हैं एक कोल्ड डेजर्ट के बारे में। जैसे आप इंडिया में आइएगा, आप इंडिया के ऊपर वाले साइड में जाइएगा, जैसे ये आपका भारत का जो ये हिस्सा है, ठीक है, ये आपका ये ये जो आपका पार्ट रहा लद्दाख रेंज भी देखे होइएगा, तो आपको इस साइड में आप देखिएगा क्या कि आपको डेजर्ट जो है लद्दाख डेजर्ट इस साइड में आपको पड़ता है, जो एक कोल्ड डेजर्ट है, ठीक है। तो आप समझे कि डेजर्ट जो है हॉट भी होता है और कोल्ड भी होता है, यानी कि गर्म रेगिस्तान भी होता है और ठंडा यानी कि शीत रेगिस्तान भी होता है। और डेजर्ट में देखिएगा क्या, सिर्फ डेजर्ट में सिर्फ बालू ही नहीं रहता है, बालू के अलावे आप देखिएगा क्या कि एक तो आप देखिएगा क्या कि रॉक्स पार्टिकल आपको देखने को मिलेगा, रॉक्स मिल, देखने को मिलेगा, यानी कि हिंदी लिखते हैं चट्टान आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और दूसरा यानी कि बजरी का, बजरी का मैदान आपको, बजरी का मैदान आपको देखने को मिलेगा। बालू के अलावे ये सब आपको मिलेगा। तो आप रॉक्स देखें और, और भी पठार भी देखिएगा, यानी कि प्लेटूज भी आपको, पठार लिखते हैं, पठार यानी कि प्लेटूज भी आपको देखने को मिलेगा। तो आपको बालू के अलावे क्या क्या, यानी कि सैंड पार्टिकल तो हैं ही, सैंड पार्टिकल के अलावे आपको क्या क्या देखने को मिलता है, सैंड पार्टिकल्स के अलावा आपको क्या क्या देखने को मिलता है, ये सब आपको रॉक्स मिलता है, यानी कि चट्टान, बजरी का मैदान और पठार यानी कि प्लेटू आपको देखने को मिलेगा। तो अब आप समझे होंगे कि डेजर्ट में क्या होता है, ये सब चीज़ भी होता है। तो अब ये शंका आपका समाधान हुआ होगा। फिर हम आगे देखते हैं क्या कि डेजर्ट का कुछ क्राइटेरिया होता है, क्या क्राइटेरिया होता है उसको हम देखते हैं। तो डेजर्ट में क्या होता है कि जैसे रेगिस्तान में क्या होता है, रेगिस्तान कैसे बन जाता है, आप आगे पढ़िएगा कि डेजर्ट में ही क्या होता है कि आपको कहीं-कहीं पे पानी भी मिलता है, जहाँ पे क्या है, जहाँ पे क्या है वहाँ पे प्लांटेशन, वहाँ पे वेजिटेशन होता है, ठीक है, जिसको हम मरुधान कहते हैं या ओएसिस कहते हैं, आगे हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम डेजर्ट का क्राइटेरिया क्या देखते हैं कि लो क्या होता है, रेनफॉल होता है, बारिश क्या होता है, लो रेनफॉल, यानी कि बरसात क्या होता है, बहुत ही कम मात्रा में बरसात होता है। तो अगर लो रेनफॉल है तो आपको वेजिटेशन कैसा होगा, वो भी बहुत ही कम होता है, तो उसको स्कैंटी या स्पास जो लिखी स्कैंटी ही लिखते हैं, स्कैंटी वेजिटेशन, वेजिटेशन। तो कहने का अर्थ क्या है कि आपका वे-, वेजिटेशन कैसा होगा, बहुत ही कम मात्रा में, बहुत ही अल्प मात्रा में आपका वेजिटेशन भी होगा, ठीक है। कारण क्या है कि वेजिटेशन के लिए तो आपको पानी चाहिए, पेड़ पौधे कैसे उगेंगे, बिना पानी के तो उगेंगे नहीं। तो आपको जब तक पानी किसी भी तरह से अगर नहीं मिलता है तो पेड़ पौधे को उगने में काफ़ी दिक्कत होता है, यानी कि नहीं उग पाता है, ठीक है। फिर तीसरा क्या देखते हैं, तीसरा क्या देखते हैं कि टेम्परेचर क्या होता है, बहुत एक्सट्रीम टेम्परेचर। तो देखिए एक्सट्रीम, एक्सट्रीम टेम्परेचर, तो एक्सट्रीम टेम्परेचर का अर्थ क्या हुआ कि टेम्परेचर, वैसा टेम्परेचर जो बहुत ज़्यादा या बहुत कम हो। कहने का अर्थ क्या है कि अगर गर्मी होगा तो बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि टेम्परेचर बहुत ही हाई हो जाएगा, यानी कि बहुत ही क्या होगा, बहुत ही हाई हो जाएगा टेम्परेचर, समझे। और कोल्ड जैसे होगा तो वो क्या होगा, बहुत ही लो होगा, बहुत ही लो होगा, यानी कि जीरो डिग्री से नीचे। और यहाँ पे आपको जब हाई होगा तब प्लस पचास डिग्री से पचास डिग्री सेल्सियस से ऊपर क्या है, टेम्परेचर चला जाता है। और कोल्ड में जैसे आइएगा तो आपको जीरो डिग्री से भी आपको नीचे, बहुत नीचे आपको देखने को मिलेगा, लगभग आपको ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी डिग्री तक आपको टेम्परेचर जो है देखने को मिलेगा, या इससे भी कम हो सकता है। तो कहने का अर्थ क्या है कि अब आपको समझ में आया होगा कि डेजर्ट में क्या-क्या होता है, ठीक है। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, देखना है एक-एक टॉपिक को आपको देखना है। फिर आगे देखते हैं क्या डेजर्ट के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। Desert is an arid region characterized by the extremely high, पढ़े ही हैं, और low temperature and has scarce vegetation, यानी कि अल्प मात्रा में क्या है, वेजिटेशन भी वहाँ होता है। फिर हमने क्या देखा कि क्या होता है, लो रेनफॉल होता है, स्पार्स या स्कैंटी, यही अल्प मात्रा में क्या है आपका वेजिटेशन होता है, ठीक है। तो एक्सट्रीम टेम्परेचर भी देखें कि एक्सट्रीम टेम्परेचर हम किसको कहते हैं। एक्सट्रीम टेम्परेचर मतलब बहुत टेम्परेचर हाई होगा या लो होगा। डेजर्ट क्या है, टेम्परेचर पर डिपेंड करता है, हॉट है या कोल्ड है। तो हॉट डेजर्ट के बारे में जैसे सहारा, सहारा एक हॉट डेजर्ट है जिसके बारे में हमको पढ़ना है, और कोल्ड डेजर्ट लद्दाख के बारे में हम लोग जाने हैं। तो देखिए सहारा क्या है, एक हॉट डेजर्ट है जो आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आपको पड़ता है, ठीक है, और 11 कंट्री को जो है बिल्कुल टच करता है। और एक और बात देखना क्या है कि आपका सहारा, सहारा जो आपका डेजर्ट है उसका देखिए कितना फैला हुआ है, यानी कि कितना स्प्रेड है, 8.54 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। जबकि इंडिया देखिए, इंडिया, इंडिया कितना फैला हुआ है, इंडिया तो इंडिया 3.28, ठीक है, million square kilometre, million square kilometre. कहने का अर्थ क्या है कि इससे लगभग, लगभग तीन, तीन गुना हुआ, यानी कि हमारे भारत से, वो भी भारत से क्या, ये जल वाला जो हिस्सा है वो सब आइलैंड को ले करके, सिर्फ ये लैंड एरियाज ही नहीं, वाटर बॉडीज को ले करके ये आपका, ये आपको इतना स्क्वायर किलोमीटर में है। तो ये कंफ्यूजन में नहीं रहिएगा। तो इतना बड़ा है, लैंड एरिया को छोड़ के वाटर बॉडीज को ले करके ये आपका भारत का क्या है, ये आपका 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर इसका फैलाव है, स्प्रेड है। जबकि सहारा का देखते हैं क्या, 8.54 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। कहने का अर्थ क्या है कि भारत के, इंडिया के 3 गुना से ज़्यादा जो है, लगभग 3 गुना ये आपको फैला हुआ है, ज़्यादा नहीं, 3 गुना लगभग ये फैला हुआ है। तो समझिए कि कितना दूर तक फैला हुआ है। फिर देखते हैं 11 कंट्री कौन कौन सा है, तो फटाफट देखते हैं। सबसे पहले मोरक्को है। मोरक्को ये आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, पूरा ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है। लेकिन जब नीचे आइएगा, ये आपका मान लेते हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ पे आइएगा तो आपको साउथ अफ्रीका जो एक कंट्री है, लोग हमेशा कंफ्यूजन में रहते हैं, तो यहाँ साउथ अफ्रीका क्या है, एक कंट्री है, जबकि ये अफ्रीका क्या है, कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका महादेश है, ठीक है, सेकेंड लार्जेस्ट। तो सबसे पहले हम देखते क्या है कि एक कंट्री हो गया आपका मोरक्को, दूसरा क्या हो गया आपको अल्जीरिया हो गया, तीसरा क्या हो गया आपको ट्यूनीसिया, और चौथा लीबिया हो गया, पांचवा इजिप्ट हो गया, और आपको छठा हो गया सूडान, सातवां हो गया चाड और नाइजर हो गया आपको आठवां, माली हो गया नौ और मॉरिटानिया हो गया दस और वेस्टर्न सहारा क्या हो गया ग्यारह। तो कितने कंट्री से फैला हुआ है? ग्यारह कंट्री। मोरक्को आपको यहाँ है, मोरक्को, अल्जीरिया, ठीक है, ट्यूनिसिया, लीबिया, इजिप्ट, सूडान, आपको चाड, नाइजर, माली, मॉरिटानिया और वेस्टर्न सहारा। तो देख रहे हैं कि कितना दूर में फैला हुआ है, आपको बहुत ही दूर में ये फैला हुआ है। और यहाँ पे सिर्फ ये आपका एक सहारा क्या है, हॉट डेजर्ट है। इसको आप देखिएगा, आप इसका एक एक पॉइंट हम डिस्कस करेंगे, इसका एक एक पॉइंट हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आगे देखने के लिए आप जो है इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए। हम अगले हम स्लाइड में आपको फिर से मिलते हैं। Thank you.